लोग यहाँ पे वजीराबाद वाटर ट्रीटमेंट प्लांट पे खड़े हैं और पहली बार दिल्ली में यमना इस तर पे पहुंची है जब 208.6 से उपर है और इस लेवल की पानी पहुंचेगा यह कभी सोचा नहीं था तो अभी तीन वाटर ट्रीटमेंट प्लांट हमारे वजीराबाद चंदरावल और ओखला तीन वाटर ट्रीटमेंट प्लांट बंद हो गए हैं इसकी वज़े से बिकाज पानी पंप्स के अंदर गुस गया है अंदर मशीनों में गुस गया है और जब तक पानी कम होगा उसके आद उनको मशीनों को सुखाया जाएगा क्योंक बहुत सारे प्लेंस में हमारे वो भी चलते थे ट्यूवल्स चलते थे वो सारे ट्यूवल्स भी फिलाल बंद हो गए हैं उनका भी पानी कम हो गया तो एक दो दिन पानी की काफी किल्ट रह सकती है दिल्ली के अंदर मैंने बताया कि, मैक्सिमम डेड़ दो दिन तक, मुझे उम्मीद है कि कल शाम तक हम पानी शुरू कर पाएंगे, कल शाम तक doctr 것 कर पाएंगे, क्योंकि केवल पानी कम नहीं होका, पानी कम होने के बाद उन्कों मशिनों को सुछाना भी पड़ेगा, ड््राइ करना पड़ेगा उसके सारी तैयारी है जैसे पानी कम होगा मशीने सुखाने का काम शिरू हो जाएगा लेकिन इसके लिए जनता को तकलीफ होगी जनता को उसका सामना करना पड़ेगा वो कल ही मैंने बता दिया था जो हमारे पस रिपोर्ट सारी थी कि पानी काफी तेजी से उपर बढ़ रहा है तो मैं सब लोगों से यही निवेदन करूंगा कि बहुत जादा ज़रूरी ना हो तो घर से बाहर ना निकले और जितना जादा से जादा हो सके अपना वर्क फरम हो करें जो एरियाज अफेक्टेड हैं वहां पर हमने स्कूल भी बंद करवा दी हैं और रिलीफ कैंप्स में भी सारी सो विधाएं देने की कोशिश कर रहे हैं देखिए जो प्रेडिक्शन्स आ रहे हैं सी डब्यू सी के वो तो बता रहे हैं कि आज तीन चार बजे तक होना चालू होगा ऐसी प्रेडिक्शन्स सी डब्यू सी के हैं